नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंजेक्शन मेटल वेट के पशुओं में उपयोग के बारे में संपूर्ण जानकारी। यानी इंजेक्शन मेटल वेट, इसमें क्या साल्ट मिला हुआ है, ये पशु शरीर में क्या काम करता है, इसको कौन-कौन सी स्थितियों में, कौन-कौन सी बीमारियों में इसको उपयोग में ले सकते हैं, इसको कितनी मात्रा से दिया जाता है, किस रूट से दिया जाता है, यानी इंजेक्शन मेटल वेट के पशुओं में उपयोग से जुड़ी हुई सारी जानकारी जानने का प्रयास करेंगे हम आज के इस वीडियो में। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इंजेक्शन मेटल वेट ये मोरवेल लेबोरेटरीज द्वारा बनाया जाता है, जिसमें हम साल्ट की बात करें तो इसमें मेथिल एर्गोमेट्राइन का साल्ट होता है, जो इसमें 0.2 mg पर ml के हिसाब से अवेलेबल होता है। यानी एक एम एल मेटल वेट में 0.2 mg methyl ergometrine मिला हुआ होता है। इस इंजेक्शन के पशुओं में उपयोग की बात करें तो इस इंजेक्शन को पार्चुरेशन की थर्ड स्टेज में जब यूट्रस शिथिल हो जाता है, जब यूट्रस थक जाता है, तो वहाँ पे उस यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन को बढ़ाने के लिए, ताकि बच्चा आराम से बाहर आ सके, यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शन बढ़ाने के लिए इस इंजेक्शन को उपयोग में ले सकते हैं। इसके अलावा पोस्ट पार्चुरेंट जो ब्लीडिंग होती है, यानी बच्चा देने के बाद में जो ब्लीडिंग होती है, उस ब्लीडिंग को रोकने के लिए भी इस इंजेक्शन को यूज़ में ले सकते हैं। पशु में आरओपी की समस्या हो गई है, आरओपी यानी रिटेंशन ऑफ प्लेसेंटा, पशु में जब जेर रुकने की समस्या हो जाती है तो वहाँ पे उस अटकी हुई जेर को बाहर निकालने के लिए भी इस इंजेक्शन को यूज़ में लिया जा सकता है। या हमने डिस्टोकिया हैंडल किया है तो उसके ट्रीटमेंट के साथ में भी इस इंजेक्शन को हम ऐड कर सकते हैं ताकि उसमें आरओपी की समस्या नहीं हो। यानी आरओपी की समस्या को होने से रोकने के लिए भी इस इंजेक्शन को यूज़ में ले सकते हैं, आरओपी के ट्रीटमेंट में भी इस इंजेक्शन को यूज़ में ले सकते हैं। इसके अलावा लोचियल डिस्चार्ज को कम्प्लीटली बाहर निकालने के लिए और यूट्रस की अच्छे से क्लीनिंग करने के लिए, यूट्रस की अच्छे से सफाई करने के लिए भी हम इस इंजेक्शन को यूज़ में ले सकते हैं। इसके अलावा यूट्रस का इन्वोल्यूशन समय पे हो, यूट्रस का इन्वोल्यूशन सही समय पे हो, इसके लिए भी हम इस इंजेक्शन को यूज़ में ले सकते हैं। यानी इस इंजेक्शन को हम आरओपी के केस में यूज़ में ले सकते हैं। जेर अगर अटकी हुई है तो उसको गिराने के लिए, या जेर अटकने की समस्या हो ना, उसके लिए भी इस इंजेक्शन को हम यूज़ में ले सकते हैं। यूट्रस का इन्वोल्यूशन सही समय पर हो, उसके लिए इसको यूज़ में ले सकते हैं। पार्चुरेशन की जो थर्ड स्टेज है उसमें जब यूट्रस शिथिल हो जाता है तो वहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन बढ़ाने के लिए इस इंजेक्शन को यूज़ में ले सकते हैं। इसके अलावा जब पार्चुरेशन हो जाता है, जब प्रसव हो जाता है, उसके बाद जब ब्लीडिंग होती है तो उस ब्लीडिंग को रोकने के लिए इस इंजेक्शन को यूज़ में ले सकते हैं। लोचियल डिस्चार्ज को कम्प्लीटली यूट्रस से रिमूव करवाने के लिए, बच्चेदानी की अच्छे से सफाई करवाने के लिए भी इस इंजेक्शन को हम यूज़ में ले सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इस इंजेक्शन के डोज की और रूट की।
तो दोस्तों, इस इंजेक्शन को हम इंट्रामस्कुलर और इंट्रावेनस दोनों रूट से इसको यूज़ में ले सकते हैं। इंट्रावेनस में इसको स्लो दिया जाता है। इसकी डोज की बात करें तो जो बड़े जानवर है, गाय है, भैंस है, उसमें इसकी डोज हम पाँच एम एल से दस एम एल तक लगा सकते हैं और जो छोटे जानवर है उनमें हम इसको एक एम एल से दो एम एल तक यूज़ में ले सकते हैं। इस इंजेक्शन के हम रिपीट करने की बात करें तो इसको पशु की स्थिति के हिसाब से, बीमारी की कंडीशन के हिसाब से इसको वापस रिपीट किया जा सकता है। इसको नॉर्मली पाँच से सात घंटे के बाद भी रिपीट कर सकते हैं और इसको दो से तीन दिन तक रेगुलर भी हम आराम से लगा सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो जिसमें हमने आपको इंजेक्शन मेटल वेट के पशुओं में उपयोग के बारे में जानकारी देने का प्रयास किया। आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।